हालो वो जो अपने वैल्यूस निकाली थी पता है ना कि जारेबल की वैल्यूस कैसे निकाली थी यह वन टेल दे रखा था फिर अपने एक मैसे जो एक होता है एक मैसे अपने वन टेल को लेस्किया था अपने पास क्या आगया था एक मैसे इस वन टेल की वैल्यू को लेस्किय पार कहले हना दिफुरां एक तो इनों ॉसर में कितना है जए तो इनों का इंड़ नहीं है पॉइंड नहीं Chris Pet đã επιगाइं ब्रosit मैं कि flying 0.0169 0.0169 ठीक है तो यहां पर आजाता है 0.0169 divided by 0.05 multiplied by 0.0169 divided by 0.05 multiplied by 0.032 तो यह आज़े था पने पास 0.01 0.01 नहीं है 0.010816 0.032 की ऐसा आया था पता है अपने इंदोलों का जो अपने देखा कि यहां पर 0.58 की वैल्यू चाहिए 0.55 है तो इसमें से इसको लेस के तो 0.032 0.05 की डिफरेंस अपने को पता है 0.032 की वैल्यू इंटर्पॉलेशन से अपन निकाल सकते हैं फिर उसके अंदर अपन आयट कर लेंगे किसकी 0.55 की जो वैल्यू थी किती थी 0.7088 तो यह आगे 0.55 की और यह इंटर्पॉलेशन से अपने 0.032 की निकाली है तो पुरी टोटल 0.580 की वैल्यू आगी थी अपने पास किती आगे थी 7088 7196 7197 कर दे देंगे डी टू के अंदर वे वापस अपने को यह देखना है 0.5 की जी के 0.05 रहेगा तो यहां पा जाता है 0.05 तो यह एक 0 यहां से हर जाएगा 0.018 892 divided by 0.5987 यह जाता है 0.03155 0.03155 इसमें add कर लेते वापस 0.25 की value 0.4013 0.4013 कितना जाता है इन दोनों का difference कितना था इन दोनों का difference 0.0192 अब अपने को चाहिए किसका difference 0.4 0.5 के interpolation कर लेते है 0.0192 0.2 divided by 0.05 multiplied by 0.0492 0.018892 0.018892 अब अपने 0.5987 यह जाता है 0.5917 0.0610 0.59 यह D2 की value है तो D1 की value D1 की value नहीं देखरी है नहीं देखरी है न तो नहीं कितने कितने कैलकूलेट की थी तो बिट गई कितना है 0.12 6 divided by 12 into 0.12 0.06 अब को बता है 0.06 की value इस 0.06 की value कैसे निकाल लेंगे अगर नहीं दे रखा हो तो सबसे पहले कालकूलेट में 0.06 multiplied by 0.06 divided by 2 plus 0.06 plus 1 0.0618 मैंने कैसे calculate किया मैं लिखती हुए मैंने सबसे पहले किया 0.06 फिर किया multiplied by 0.06 फिर किया divided by 2 फिर add किया 0.06 को plus किया 1 सब में यह रहता है जो भी value की दो बार multiply करेंगे divide by 2 करेंगे plus उस value को plus 1 तो अपनी e की value आ गए नहीं दे रख्यों थे कितनी बार e की value फिर अपने nd2 की value कितनी अपने पास थी nd2 की value थी 0.610 0.610 जो नीचे लिख लाता है 0.61059 0.61759 0.018892 plus 0.5987 61759 तो अब यहां पर इननों को multiply किया 18 multiplied by 0.7197 यह जाता है 57.576 minus यह value किती है यहां पर value किती है 0.010 0.618 इसको आप multiply कर लो 75 से ठीक है कर दिया अब उसमें से आप क्या करो 75 से multiply किया nt2 को उसमें multiply कर लो multiply nt2 nt2 की value किती थी 0.61759 value बड़ बड़ा लिए 75 multiplied by 75 multiplied by 75 multiplied by 1 point यहां पर 1 कौन लिखेगा यह यहां टी की value है तो यहां पर जाता 75 multiplied by 1.0618 उसमें 1 add करना था यहां पर जाता है 1 point फिर अपर यहां पर multiply किया nt2 की value 0.61759 75 multiplied by 1.0618 multiplied by 0.61759 यहां चाहता है 49.181 57.57 57.5756 57.5756 यहां पर काहने गाड़ी कुट हूई है nd2 की वैल्यू कितनी है